नमस्कार गुजरात के गवणर स्री आचारिय देवरत जी ग्रह और सहकारिय मत्ना मंत्री स्री अमिज भाई शा केंद्रिय कृष्ची और किषान कल्यान मंत्री नरेंद्र सी तोमर जी गुजरात के मुख्यमंत्री स्री पुपेंद्र भाई पटेल जी उत्तप देश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाद जी अन्य सभी महानुभाव देश के कौने कौने से हजारों की संख्या में जुड़े मेरे किसान भाई और भेहनो देश के क्रिसी सेक्टर खेती किसानी के लिए आज का दिवस बहुती महत्पपून है मैंने देश भर के किसान सात्यों से हमारे साथ जुड़े हुए हैं लेकिन बहुत आसानी से मैं समझ पा रहा था की प्राकृति क्रिसी के लिए क्या चाहिए क्या करना है बहुती सरल सब्दों में उन्होंने समझाया है और मुझे पक्का विश्वास है आज का उनका ये बारदर्शन और मैं जान बुचकर आज पूरा समय उनको सुन ले के लिए बैठा था क्योंकि मुझे मालूम था कि उन्होंने जो सिद्धी प्राप्त की है प्रयोग सफलता प्रुवग आगे बढ़ाए है हमारे देश के किसान भी उनके फाइदे किस बात को कभी भी कम नहीं आकेंगे कभी भी भूलेंगे नहीं साथियों ये कौनकलेव गुजरात में भले हो रहा है लेकिन इसका दाइरा इसका प्रभाव पूरे भारत के लिए है भारत के हर किसान के लिए है एगरी कल्चर के अलग-अलग आयाम हो फूर्ड प्रोसेसिंग हो नेचरिल फार्मिंग हो ये विशे 21 सदी में भारतिय कर्सी का काया कल्प करने में बहुत मदद करेंगे इस कॉंकलेव के दौरान यहां हजारो करो रुपिये के समझोते उसकी भी चर्चा हुई उसका भी कुछ प्रगति हुई है इनमें भी इथेनोल, और्गनिक फार्मिंग और फूर्ड प्रोसेसिंग को लेकर जो उत्सा दिखा है, नई संभावनाओं को विस्तार देता है मुझे इस बात का भी संतोस है कि गुजरात में हमने टेक्नोलोजी और नेचरल फार्मिंग में तालमेल के जो प्रयोग किये थे वो पूरे देश को दिशा दिखा रहे है, मैं फिर एक बार गुजरात के गवर्णर अचारे देवरजी का विशेश आभार व्यक्त करना चाहता हूँ, जिनोंने देश के किसानों को नेचरल फार्मिंग के बारे में इतना सरल शब्दों में स्वव अनुभव की बातों के द्वारा बड़े विस्तार से समझाया है साथियों आजहादी के अमरित महत्सों में आज समय अतीत के अवलोकन का उनके अनुभवों से सीख लेकर नए मार्ग बनाने का भी है आजहादी के बात के दशकों में जिस तरह देश में खेती हुई जिस दिशा में बड़ी वो हम सबने बहुत बारी के से देखा है अब आजहादी के सोवे वर्स तक का जो हमारा सफर है आने वाले पचीश साउं का जो सफर है वो नई आवशक्ताओं नई चुनवतियों के अनुसार अपनी खेती को ढालने का है बीते छे साथ साल में बीज से लेकर माजार तक किसान की आई को बढ़ाने के लिए एक के बाद एक अनेक कदम उठाए गए हैं मिट्टी की जाँच से लेकर सेंकडो नए बीज तयार करने तक PM किसान सम्मान निधी से लेकर लागत का डेड़ गुणा MSP करने तक सिंचाई के ससकत नेटवर्क से लेकर किसान रेल तक अनेक कदम उठाए हैं और सिमान तोमर जी ने इसका कुछ जिक्र भी अपने भाषन में किया है खेती के साथ साथ पशुपालन, मदुमक्खिपालन, मच्षपालन और सावर उर्जा बायो फ्यूल जैसे आएके अनेक वहिकल्पिक साधनों से किसानों को निरंतर जोड़ा जा रहा है गावों में भंडारन, कोल्ड चेन और फूट प्रसेसिंग को बल देने के लिए लाखों करोड रुपिय का प्रावधान किया है ये तमाम प्रयास किसान को संसाधन दे रहे हैं, किसान को उसकी पसंद का विकल्प दे रहे हैं लेकिन इन सब के साथ एक महत्वपूर्ण प्रश्टन हमारे सामने है जब मिट्टी ही जवाब दे, जब मिट्टी ही जवाब दे जाएगी, तब क्या होगा जब मोसम ही साथ नहीं देगा, जब दर्ती माता के गर्ब में पानी सिमित्र है जाएगा तब क्या होगा? आज दुनिया भर में खेती को इन चुनोतियों से दोचार होना पड़ रहा है यह सही है कि केमिकल और फर्टिलाइजर ने हरित क्रांते में एहम रोल निभाया है लेकिन यह भी उतना ही सचा है कि हमें इसके विकल्पों पर भी साथ ही साथ काम करते रहना होगा और अधिक ध्यान देना होगा खेती में उप्योग होने वाले किटन आशक और केमिकल फर्टिलाइजर हमें बड़ी मात्रा में इंपोर्ट करना पड़ता है बाहर से दुनिया के देशों से अर्बों खर्बों रुप्या खर्च करके लाना पड़ता है इजवजय से खेती की लागत भी बढ़ती है किसान का खर्च बढ़ता है और गरीब की रसोई भी महंगी होती है ये समस्या किसानों और सभी देशवास्यों की सहत से जुड़ी हुई भी है इसलिए सतर्क रहने की आवशक्ता है जागरुक रहने की आवशक्ता है साथियों गुजरात में कहा वक्त है हर घर में बुली जाती है पाणी आवे तो पहला पाल बांदो पाणी पहला पाल बांदो है अपना ते बन दज कहता हो इसे इसका तात्पर है ये कि इलाद से पहले परहेज बहतर इससे पहले की खेती से जूड़ी समस्याएं भी विक्राल हो जाए उससे पहले बड़े कदम उठाने का ये सही समय है हमें अपनी खेती को केमेश्ट्री की लेब से निकाल कर नेचर याने प्रकूरती की प्रयोग साला से जोड़ना ही होगा जब मैं प्रकूरती की प्रयोग साला की बात करता हूँ तो ये पूरी तरह से विज्ञान आधारिती है ये कैसे होता है इसके बारे में अभी आचारिय देवरत जी ने विस्तार से बताया भी है हमने एक छोटी सी फिल्म में भी देखा है और जैसे उन्होंने कहा उनकी किताब प्राप्त करकर के भी यूटूब पर आचारिय देवरत जी के नाम से डून देंगे तो उनके भाषण भी मिल जाएंगे जो ताकत खाद में है फर्टिलाइजर में है वो बीच वो तत्व प्रकृती में भी मौजूद है हमें बस उन जिवानों की मात्रा धर्ती में बढ़ानी है जो उसकी उपजाव शक्तिस को बढ़ाना है कई एक्सपर्स कहते हैं की इसमें देशी गायों की भी एहम भूमिका है जानकार कहते हैं की गोबर हो गोमुत्र हो इससे आप ऐसा समाधान तयार कर सकते हैं जो फसल की रक्षा भी करेगा और उर्वरा शक्ति को भी बढ़ाएगा बीज से लेकर मिट्टी तक सबका इलाज आप प्राकृतिक तरीके से कर सकते हैं इस खेती में ना तो खात पर खर्च कमना है ना किट नाशक पर इसमें सिंचाई की आवशक्ता भी कम होती हैं और बाड सुखे से निपटने में भी ये सक्षम होती हैं चाहे कम सिंचाई वाली जमीन हो या फिर अधिक पाने वाली भूमी प्राकृतिक खेती से किसान साल में कई फसले ले सकता है यही नहीं जो गेहूं धान दाल या जो भी खेत से कचरा निकलता है जो पराली निकलती है उसका भी इसमें सदुप्यों किया जाता है यानि कम लागत ज्यादा मुनाफा यही तो प्राकृतिक खेती हैं साहतियों आज दुनिया जितना आधुनिक हो रही है उतना ही back to basic की और बढ़ रही है इस back to basic का मतलब क्या है इसका मतलब है अपनी जड़ों से जुड़ना इस बात को आप सब किसान साहतियों से बहतर कौन समझता है हम जितना जड़ों को सीचते हैं उतना ही पवधे का विकास होता है भारत तो एक क्रिशी प्रधान देश है खेती किसाने की इद गिद ही हमारा समाज विक्सित हुआ है परमपराय पोशित हुई हैं परवत योहार बने हैं यहां देश के कोने कोने से किसान साथी जुड़े हैं आप मुझे बताइए आपके इलाइका का खान पान, रहन सहन, त्योहार परमपराये कुछ भी ऐसा जिस पर हमारी खेती का फसलों का प्रभाव नहों कुछ भी नहीं है जब हमारी सब्वेता किसानी के साथ इतना फली फुली है तो कुछी को लेकर हमारा ज्यान विज्यान को कितना समुर्द रहा होगा कितना वैज्यानिक रहा होगा इसलिए भाव्यो भेनो आज जब दुनिया और्गेनिक की बात करती है नेचर्रेल की बात करती है आज जब बैक टु बेजिक की बात होती है तो उसकी जड़े बारत से जुड़ती दिखाई पड़ती है साथियों यहाँ पर कृसी से जुड़े कई विद्वान लोग उपस्तित है जिनोंने इस विशे पर व्यापक शोद किया है आप लोग जानते हैं हमारे हां रिगवेद और अथर्ववेद से लेकर हमारे पुरानों तक कृष्टी पाराशर और काश्यपिय कृष्टी सुक्त जैसे प्रातीन ग्रंथों तक और दक्षिन में तमिल नाडु के संत तिरुवल वर्जी से लेकर उत्तर में कृषक कभी घाग तक हमारी कृष्टी पर कितनी बारिकियों से शोध हुआ है जैसे एक श्लोग है गोहित अहां छेत्र गामी चा काल जो बीज तत्परह कालग्यो बीज तत्परह वितंद्रह सर्वस शास्चाज्य कृषको न अवसीदती अर्थात जो गोधन का पशुधन का हित जानता हो मौसम समय के बारे में जानता हो बीज के बारे में जानकारी रखता हो और आलस न करता हो ऐसा किसान कभी परेशान नहीं हो सकता गरीब नहीं हो सकता ये एक श्लोक नेचुरल फार्मिंग का सुत्र भी है और नेचुरल फार्मिंग की ताकत भी बताता है इसमें जितनी भी संसाधनों का जिक्र है सारे प्राक्रूतिक ग्रूप से उपलब्द है इसी तरह कैसे मिट्टी को उर्वरा बनाएं कब कौन सी फसल में पानी लगाएं कैसे पानी बचाएं इसके कितने ही सुत्र दिये गएं एक और बड़ा प्रचलित लोग है नैरूत्यार्त ही धान्याना जलम भादरे विमोचायते मुलम मात्रतों संस्थाप्य कार्य ज़त मोक्षण यानि फसल को बिमारी से बचा कर पुष्च करने के लिए भादों के महने में पानी को निकाल देना चाहिए केवल जड़ों के लिए ही पानी खेत में रहना चाहिए इसी तरह कभी गागने भी लिखा है गेहू बाहें, चना दलाएं, धान गाहें, मक्का निराएं, उख कसाएं यानि खुब वहां करने से गेहूं, खोंटने से चरा, बार बार पानी मिलने से धान, निराने से मक्का, और पानी में छोड़कर बाद में गंगा बोने से उसकी फसल अच्छी होती है। आप कलपना कर सकते हैं, करीब करीब दो हजार वर्ष पुर्व तमिल नाडू में, संत तिरुवल्वर्जे ने भी खेती से जुड़े कितने ही सुतर दिये से। उन्होने कहा था, तोडी पुडूडी कच्चा उनक्किन पिडी थेरुवम बेंडादू सालब पडूम। अर्थात, if the land is dried, so as to reduce one ounce of earth to quarter, it will grow plentifully even without a handful of manure. और, साथियों, क्रिसी से जुड़े हमारे इस प्राचिन ज्यान को, हमें न सिर्फ फिर से सिखने की जरूत है, बल्कि उसे आधुनिक समय के हिसाब में तराशने की भी जरूत है. इस दिशा में हमें नए सिर्फ से सोथ करने होंगे, प्राचिन ज्यान को आधुनिक विज्ञानी फ्रेम में डालना होगा, इस दिशा में हमारे ICAR जैसे संस्तानों की, कुशी विज्यान केंद्रों, कुशी विश्म विद्यालायों की भूमी का बहुत बड़ी हो सकती हैं, हमें जानकारियों को केवल रिसर्च पेपर्स और थेयरिस तक ही सिमित नहीं रखना है, हमें उसे एक प्रैक्टिकल सक्सेस से बदला होगा, लेब टू लेंड यही हमारी आत्रा होगी, इसकी सुरुवाद भी हमारे एस संस्तान कर सकते हैं, आप यह संकर्प ले सकते हैं कि आप नेचरल फार्मिंग को प्राकृतिक खेती को ज्यादा से ज्यादा किसानों तक ले जाएंगे, आप जब यह करके दिखाएंगे कि यह सफलता के साथ संभव है, तो सामान्यमानवी भी इस से जल्द से जल्द जुडेंगे, साथियो, नया सिखने के साथ हमें उन गल्तियों को भुलाना भी होगा पड़ेगा, जो खेती के तौर तरीकों में आ गई हैं, जानकार ये बताते हैं कि खेत में आग लगाने से दर्ती अपनी उपजाओ शमता खोती जाती है, हम देखते हैं कि जिस प्रकार मिट्टी को और ये बात समझने जैसी हैं, जिस प्रकार मिट्टी को जब तपाया जाता है तो वो इट का रूप ले लेती हैं, और वो इट इतनी मजबुद बन जाती हैं कि बीमारत बन जाती हैं, लेकिन फसल के अवश्रसों को जलाने की हमारी यहां परमपराजी पड़ गई हैं, पता हैं कि मिट्टी तपती हैं तो इट बन जाती हैं, फिर भी हम मिट्टी तपाते रहते हैं, इसी तरह एक ब्रह्म ये भी पैदा हो गया है कि बिना केमिकल के ये फ़सल अच्छी होगी नहीं जब कि सच्चाई इसके बिलकुल उलट है पहले केमिकल नहीं होते थे लेकिन फ़सल अच्छी होती थी मानव ताके विकास का इतिहास इसका साक्षी है तमाम चुनवतियों के बावजोद क्रिशी यूग में मानवता सबसे तेजी से फली फुली आगे बड़ी क्योंकि तब सही तरीके से प्राकृतिक खेती की जाती थी लगातार लोग सीखते थे आज अउद्योगी की यूग में तो हमारे पास टेकनोलोजी की ताकत है भी जानकारी हैं अब तो हम किसान मिलकर के एक नया इतिहात बना सकते हैं दुनिया जो ग्लोबल वार्मिंग को लेकर के परिशान है उसका रास्ता खोजने में भारत का किसान अपनी परंप्रागत ज्ञान के द्वारा उपाई दे सकता है हम मिलकर के कुछ कर सकते हैं भाई और भेनों नेचुरल फार्मिंग से जिने सबसे अधिक फायदा होगा वो है हमारे देश के असी प्रतिशत छोटे किसार वो छोटे किसाम जिनके पास दो हेक्टर से भी कम भूमी है इन में से अधिकाओं उस किसानों का काफी खर्च केमिकल फर्टिलाजर पर होता है अगर वो प्राकृतिक खेती के तरफ मुड़े गिये तो उनकी स्थिती और बहतर होगी भाई और भेनों प्राकृतिक खेती पर गांधी जी की कही ये बात बिलकुल सटिक बढ़ती है जहां सोशन होगा वहां पोशन नहीं होगा गांधी जी कहते थे कि मिट्टी को अलटना पटलना भूल जाना खेत की गुड़ाई भूल जाना एक तरह से खुद को भूल जाने की तरह हैं मुझे संतोष है कि बीते कुछ सालों में देश के अनेक राज्यों में इसे सुधार आ रहा है हाल के वर्षों में हजारों किसान प्राकृतिक खेती को अपना चुके हैं इन में से कई तो स्टार्ट अप्स हैं नवजवानों के हैं केंद्र सरकार द्वारा सुरू की गई प्रंप्रागत क्रिश्ची विकास योजना से भी उन्हें लाब मिला है इसमें किसानों को प्रशक्षन भी दिया जा रहा है और इस खेती के तरफ बढ़ने के लिए मदद भी की जा रही है भाई और भेनों जिन राज्जों के लाखों के साम प्राकृतिक खेती से जुड़ चुके हैं उनके अनुभव उत्सा वर्दक है गुजरात में प्राकृतिक खेती को लेकर हमने बहुत पहले प्रयाश शुरू कर दिये थे आज गुजरात के अनेक हिस्सों में इसके सकारात्मक असर दिखने को मिल रहे हैं इसी प्रकार हिमाचल प्रदेश में भी तेजी से इस खेती के प्रती आकर्शन बढ़ रहा है। मैं आज देश के हर राज्य से, हर राज्य सरकार से यह आगर करूंगा कि वो प्राकृतिक खेती को जन आंदोलन बनाने के लिए आगया आए। इस अमृत महुत्सों में हर पंचायत का कम से कम एक गाउं जरूर प्राकृतिक खेती से जुड़े यह प्रयास हम सब कर सकते हैं। और मैं किसान भाईयों को भी कहना चाहता हूं। मैं यह नहीं कहता कि आपके अगर दो एकर भूमी हैं या पांच एकर भूमी हैं तो पूरी जमीन पर प्रयोक करो। आप थोड़ा खुद अनुभव करो। चलिए वह उसमें एक छोटा हिस्षा लेलो। आदा खेत लेलो। एक छोटा हिस्षा लेलो। एक हिस्षा तै करो। उसमें यह प्रयोक करो। अगर फाइदा दिता है तो थोड़ा विश्थार बढ़ाओ, एक दो साल में आप देरे देरे पूरे खेत में इस तरफ चले जाओगे, दाहरा बढ़ाते जाओगे, मेरा सभी निवेश सात्यों से भी आगर हैं, कि ये समय और्गेनिक और प्राकृतिक खेती में, इनके बलकि पुरे विश्व का बाजार हमारा इंतजार कर रहा है, हमें आने वाली संभावनाओं के लिए आज ही काम करना है, सात्यों, इस अमरत काल में, दुनिया के लिए, फुर्श सिकुरिटी और प्रकृति से समनवय का बहतिन सबादान, हमें भारत से देना है, क्लाइमेट चेंज समीट में मैंने दुनिया से लाइफ स्टाइल पर एनवार्मेंट याने लाइफ को ग्लोबल मिशन बनाने का आवान किया था, 21 वी सदी में इसका नेत्रूत भारत करने वाला है, भारत का किसान करने वाला है, इसलिए आईए, आईए आजाजी के अमरत म होतों में, माभारती की धराक और आसानिक खाद और किटना सर्षतों से मुक्त कर्णे का संकल पले, दुनिया को स्वस्थ धर्ती, स्वस्थ जीवन का रास्ता दिखाए, आज देश ने आत्म निर्भर भारत का सपना संजोया है आत्म निर्भर भारत तभी बन सकता है जब उसकी कृष्षी आत्म निर्भर बढ़े एक एक किसान आत्म निर्भर बने और ऐसा तभी हो सकता है जब अप्राकृति खाद और दवाईयों के बदले हम माभारती की मिट्टी का संवर्दन गोवर्धन से करे, प्राकृतिक तत्वों से करे, हर देश्वासी, हर चीज के हीत में, हर जीव के हीत में, प्राकृतिक खेती को हम जनांदोलन बनाएंगे. इसी विश्वास के साथ, मैं गुजरात सरकार का, गुजरात के मुख्यमेंतरी जी का, उनकी पूरी टीम का, इस इनिसेटिव के लिए, पूरे गुजरात में इसको एक अंदोलन का रूप देने के लिए, और आज, पूरे देश के किसानों को जोडने के लिए, मैं समंदित का रुजय से बहुत-बहुत अभिनंदन करता हूँ, बहुत-बहुत धन्यवाद.